Hello friend, welcome to RN chemistry की पॉइंट। इस वीडियो में हम बात करेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड यानी benzoic acid के जो है कुछ डेरिवेटिव्स हैं, उसके जो है हमें Acidity order हमें चेक करना है, ठीक है। तो इसके लिए हम बात करेंगे बेसिक से कि इसमें जो है कौन कौन से इफेक्ट लगेंगे और क्यों हम इसकी एसिडिटी एंड बेसिसिटी को कैसे हम चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो उसको हम चेक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपका पहली बात तो है हम ये समझ रहे हैं कि यहाँ पर हमारे पास 4 पॉइंट्स दिए हुए हैं, ठीक है। 4 कह सकते हैं एग्जाम्पल्स हैं। यहाँ पर आपका पैरा कह सकते हैं आर्थो मिथाइल जो है benzoic acid है, ये मेटा है, और उसके बाद आपका पैरा है, पैरा मिथाइल है, benzoic acid है। उसके बाद अगर बात करें तो उसके बाद क्या है आपका benzoic acid है। तो इसमें हम बात कर लेते हैं कि पहले नॉर्मल यानी जो रेफरेंस है उसको कैसे समझेंगे कि जो benzoic acid है वो एसिड है या नहीं है, ठीक है। तो एसिड कैसे, एसिडिटी इसको कैसे चेक करेंगे, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ देखो C double bond O है और उसके बाद क्या है O है, उसके बाद क्या है H है। अभी हमें पता है कि ये क्या करेगा, H plus को डोनेट करेगा। तो H plus को डोनेट करता है तो ये बनाता है बेंजोएट आयन बनाएगा। तो यहाँ पर कह सकते हैं C double bond O और हो जाएगा माइनस और ये हो जाएगा H plus, यानी बेंजोएट का आयन का क्या करेगा, फॉर्मेशन करेगा। अब ये जो बेंजोएट आयन है इस पे क्या है, यहाँ पर देख रहे हैं कि ऑक्सीजन पे क्या है आपका इलेक्ट्रॉन होगा, यानी 6 इलेक्ट्रॉन होंगे। अब ये क्या करेगा, यहाँ से कह सकते हैं ये रिजोनेंस करेगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे अगर देखें तो ये रिजोनेंस कर सकता है यहाँ से। तो अगर रिजोनेंस करेगा तो इसका मतलब क्या है कि इसका जो निगेटिव चार्ज है वो C double bond O के साथ क्या कर रहा है, डिलोकलाइजेशन कर रहा है। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर डबल बॉन्ड यानी ये आ जाएगा इधर, तो C double bond O हो जाएगा और ऊपर क्या आ जाएगा, निगेटिव चार्ज आएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएंगे, 6 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, ठीक है। अब यह इसका मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर अगर देखें तो इसका जो हाइब्रिड अगर रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर देखते हैं कि इसका केवल फंक्शनल ग्रुप का हम देख रहे हैं इस समय, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका C और उसके बाद हो जाएगा आपका O हो गया, A हो गया। तो इसका मतलब क्या है कि ये जो ऑक्सीजन का जो कह सकते हैं कि निगेटिव चार्ज है वो दोनों सेंटर पे क्या हो रहा है, वो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, यानी डिलोकलाइज कर रहा है, ऐसा हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर हम ऐसे शो कर सकते हैं, यानी ये जो माइनस चार्ज है वो क्या रहा है, इसका डिलोकलाइजेशन हो रहा है, जिसकी वजह से इसको स्टेबिलिटी मिल रही है। इसलिए क्या करता है, H plus को डोनेट करता है और ये एसिड होता है। अब दूसरी बात करें तो ये बेंजीन रिंग का क्या कंट्रीब्यूशन है, तो बेंजीन रिंग आप जानते हो कि यहाँ पर क्या है कि अगर हम बेंजीन रिंग को देखते हैं तो उस कंडीशन में यहाँ पर आपका है बेंजीन रिंग है और C double bond O है और उसके बाद क्या है OH है, वो माइनस है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पर जो आपका बॉन्ड है, ये वाला बेंजीन रिंग वाला जो बॉन्ड है, तो ये क्या है आपका C double bond C bond है, ठीक है। तो इसका होता है होमो, तो होमो की जो एनर्जी होती है वो क्या होती है, हाई होती है। और यहाँ पर देख सकते हैं C double bond O, तो इसका हम लेते हैं लूमो, तो लूमो की एनर्जी क्या होती है, लो होती है। या ऐसे आप चेक कर सकते हो कि यहाँ CC bond है और यहाँ पर क्या है C double bond O है, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस क्या होगी, डेल्टा माइनस होगा और डेल्टा क्या होगा, प्लस होगा, जिसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि यह सी डबल बॉन्ड जो सी होगा रिंग वाला, वो इलेक्ट्रॉन यहाँ डोनेट करेगा। तो वही हम कह सकते हैं कि यहाँ इससे ये मतलब चला कि यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है बेंजीन रिंग की, वो थ्रू the pi bond क्या होती है वो, या कह सकते हैं कि रिजोनेंस के थ्रू क्या करता है, वह इलेक्ट्रॉन डेंसिटी COO- पे पहुँचाता है, ठीक है। अब यहाँ पे बात आती है कि अगर ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पहुँचाता है तो इसका मतलब क्या है कि इस पर के इसकी एसिडिटी पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो हमें अगर बात करें कि जो एलिफेटिक हम लेते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड, तो अगर एलिफेटिक में क्या हो जाता है, C double bond O और H होता है, और यहाँ पर ले सकते हैं C double bond O और ये क्या हो जाएगा, वो माइनस हो गया। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पे R है उसके बाद क्या है, माइनस है। तो इसलिए हम यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ बेंजीन से क्या कर रहा है, यह इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पर पहुँचा रहा है। तो जब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पर पहुँचाएगा तो इसका जो माइनस चार्ज होगा वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगा, यानी कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होगी। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होगी तो नेगेटिव जो पार्टिकल, नेगेटिव जो कैरेक्टर है वो इंक्रीज होगा, और नेगेटिव कैरेक्टर जब इंक्रीज होगा तो हम ये कह सकते हैं कि यह जो एनायंस है वो क्या हो जाएगा, अनस्टेबल है। अब इस एनायन को क्या बोलते हैं, तो इस एनायन को क्या बोलते हैं हम, या कह सकते हैं बेंजोएट जो आयंस है उसको क्या बोलेंगे हम, कॉन्जुगेट बेस बोलेंगे। तो कॉन्जुगेट जो बेस होगा वो जितना ज़्यादा स्टेबल होता है वह उतना ही ज़्यादा एसिडिटी उसकी होगी। तो स्टेबिलिटी कैसे चेक करेंगे, तो स्टेबिलिटी चेक करने के लिए हमें ये चेक करना है कि इस पर माइनस चार्ज, देखो कोई भी चार्ज पार्टिकल हो, चाहे वो प्लस हो चाहे वो माइनस हो, ठीक है, यानी कटायन हो या फिर एनायंस हो, अगर उसके चार्ज पार्टिकल को आप कम कर दे रहे हो, यानी चार्ज कम कर दे रहे हो, तो चार्ज अगर कम हो रहा है तो इसका मतलब है कि उसकी एसिडिटी क्या हो जाएगी, वो इनकी मतलब चार्ज अगर कम कर दे रहे हो तो वो कंपाउंड कैसा होगा, स्टेबल होगा। यानी अगर कॉन्जुगेट बेस क्या हो जा रहा है, स्टेबल हो जा रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि H plus जल्दी जल्दी डोनेट करेगा और एसिडिटी इंक्रीज होगी। लेकिन यहाँ देख रहे हैं कि यह बेंजीन रिंग क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी COO- पर पहुंचा रहा है। इसका मतलब है कि इसके benzoic acid जो है वो थोड़ा सा कह सकते हैं इसकी एसिडिटी अभी आगे हम चेक करेंगे, ठीक है। तो इसी एसिडिटी क्या होगी, नॉर्मल कंडीशन में कम होगी, ठीक है। अब यहाँ पे अगर बात करें तो अब यहाँ पे आप ये समझ लेते हैं फर्स्ट एग्जांपल। तो फर्स्ट एग्जांपल क्या है आपका, आर्थो इफेक्ट है। तो आर्थो इफेक्ट कैसे चेक करते हैं, आर्थो इफेक्ट में क्या क्या लगता है, तो यहाँ पर अगर बात करें तो आर्थो इफेक्ट में जो लगता है वो आपका इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट लगता है, और दूसरा जो होता है वो का आपका स्टेरिक हिंड्रेंस होगा। तो यहाँ देखिए आपका CH3 लगा हुआ है, यानी H है, H है और क्या है आपका H है, तो H H होगा। तो इसका मतलब क्या है कि ये है आपका बल्कि ग्रुप, जिसकी वजह से क्या करेगा, इसमें रिपल्सन होगा। अब रिपल्सन होगा जिसकी वजह से ये क्या होगा, रोटेट कर जाएगा, यानी ये CC single bond है। अब ये सिंगल बॉन्ड के थ्रू क्या हो जाएगा, इसका रोटेशन हो जाएगा, यानी रोटेट कर जाएगा, घूम जाएगा। अब घूमने की वजह से पहले कैसा था, मॉलिक्यूल प्लेनर होता है, इसमें क्या था ये जो दोनों यानी C double bond O माइनस और एक बेंजीन रिंग, ये दोनों कैसे होते हैं, प्लेनर होते हैं। प्लेनर होने की वजह से रिजोनेंस कर सकते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर बात करें तो CH3 क्या है, आर्थो इफेक्ट शो कर रहा है। क्या सा इफेक्ट, आर्थो इफेक्ट शो कर रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, यह जो COO- है वो रिंग से क्या आ रहा है, परपेंडिकुलर हो जा रहा है, यानी हम यह ये कह दें कि वह जो है आउट ऑफ प्लेन हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि आउट ऑफ प्लेन हो जाएगा, तो इसको आप इस तरीके से दिखा सकते हैं कि C double bond O हो जाएगा, उसके बाद क्या होगा, वो माइनस हो जाएगा और CH3 हो गया। तो इसका मतलब क्या है कि ये अब रिंग से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं दे सकता, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं दे सकता है। लेकिन अगर हम benzoic acid के बारे में बात करें तो benzoic acid में क्या कर रहा है, वह इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या कर रहा है, बेंजीन रिंग आसानी से डोनेट कर दे रहा है। इसका मतलब है कि जो आर्थो इफेक्ट की वजह से अगर बात करें तो आर्थो इफेक्ट की वजह से क्या होगा, इसका बेसिस सॉरी Acidity क्या होगा, वो सबसे ज़्यादा होगा। तो ध्यान में रखना है कि आर्थो इफेक्ट में चाहे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हो या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हो, उसमें आर्थो इफेक्ट की वजह से क्या होगा, उसकी Acidity क्या होगी, आर्थो वाले की ज़्यादा होगी। अब यहाँ पे बात करते हैं कि उसके बाद दूसरा क्या होगा, यहाँ पर है और यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए CH3 क्या कर रहा है। अब CH3 जो है वो क्या करेगा, वो जानते हैं CH3 plus I effect show करता है। क्या करेगा वहाँ पर, प्लस I effect show करेगा। तो CH3 जो है वो प्लस I effect show करेगा। और यहाँ पर कौन सा, ये जो CH3 आपका है ये पैरा वाला, इसको कौन सा इफेक्ट शो करेगा, तो यहाँ पर अगर बात करें तो ये भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डोनेट करेगा प्लस आई, लेकिन ये हाइपर कॉन्जुगेशन कर सकता है। क्या कर सकता है यहाँ पर, हाइपर कॉन्जुगेशन कर सकता है। देखिए उसको कैसे हम दिखा सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए C है और H है और H है और क्या है आपका H है। तो ये हाइपर कॉन्जुगेशन क्या कर सकता है, यहाँ पर कर सकता है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होगी, वो ज़्यादा पहुँचेगी। तो हम ये कह सकते हैं यहाँ पर दो दो इफेक्ट लगेंगे, ठीक है, जिसमें हम ये कहेंगे कि जो CH3 है वो प्लस आई इफेक्ट भी शो कर रहा है और प्लस H effect भी शो कर रहा है, लेकिन हाइपर कॉन्जुगेशन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा पहुंचती है, जिसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि यह मोर इफेक्टिव होगा, ठीक है। तो डेल्टा H को हम यहाँ केवल कंसीडर करेंगे, ठीक है, और प्लस आई को नहीं, हालांकि आप दोनों लिख सकते हैं। और इसके बाद जो है इसका मतलब ये benzoic acid था, तो यहाँ पर क्या है आपका H है, तो इसका कोई इफेक्ट नहीं है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो आर्थो इफेक्ट की वजह से फर्स्ट जो है उसकी Acidity क्या होगी, सबसे ज़्यादा होगी। अब दूसरे में अगर कहा जाए तो प्लस इफेक्ट शो कर रहा है, इसका मतलब है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो होगा वो रिंग में इंक्रीज करेगा, और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जब रिंग में इंक्रीज करेगा तो इसका मतलब है कि ये COOH- पर क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और इंक्रीज करेगा, जिसकी वजह से क्या करेगा, ये जो कॉन्जुगेट बेस होगा इसका वो थोड़ा सा अनस्टेबल हो जाएगा, और जब अनस्टेबल होगा तो इसका मतलब है बेसिसिटी लेस हो जाएगी। तो फर्स्ट के कंपेयरिंग में अगर बात करें तो इसकी Acidity क्या होगी, थोड़ी सी बढ़ेगी। तो यहाँ पर देखिए benzoic acid में अगर देखें तो benzoic acid में तो इलेक्ट्रॉन कोई ना तो डोनेट कर रहा है ना तो कोई ले रहा है, इसका मतलब क्या है कि फर्स्ट के बाद क्या आ जाएगा आपका, फोर्थ आ जाएगा। लेकिन इन दोनों सेकंड और थर्ड में अगर बात करें तो सेकंड में तो इलेक्ट्रॉन दे रहा है ना, तो इलेक्ट्रॉन देगा डोनेट करेगा, तो इसका मतलब क्या है कि यह रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएगा, और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएगा तो इसकी बेसिसिटी सॉरी इसकी Acidity क्या हो जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। यानी आपका उसके बाद क्या आ जाएगा, आपका सेकंड आ जाएगा और फिर क्या आ जाएगा आपका थर्ड आ जाएगा। तो ये था आपका फर्स्ट कह सकते हैं एग्जाम्पल, जिसमें हम कह सकते हैं कि आर्थो इफेक्ट की वजह से क्या है, इसकी Acidity ज़्यादा है। या ध्यान में रखेंगे कि आर्थो इफेक्ट जो है वो कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हो या डोनेटिंग ग्रुप हो, दोनों कंडीशन में क्या होगा,